हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है भाई Magnet Brains के इस शानदार यूट्यूब चैनल पर, जहां पर हम सभी लोग मिलकर आपको प्रोवाइड कराते हैं K twelve that is kindergarten से class 12 तक के English medium board, CBSE board के प्यारे बच्चों को हर एक सब्जेक्ट की पूरी पूरी नॉलेज, पूरा पूरा एक्सप्लेनेशन, हर एक चैप्टर को इस तरह से एक्सप्लेन किया जाता है कि आपका कोई भी डाउट नहीं बचेगा दोस्त। और अगर डाउट बच भी जाते हैं तो आपके डाउट्स लाइव क्लासेस में, हम डाउट क्लासेस में खत्म कर देते हैं, पूरी तरह से वैनिश कर देते हैं। जी हां, आपको Magnet Brains पर मिलता है 100% फ्री ऑफ कॉस्ट के साथ साथ 100% हाई क्वालिटी बढ़िया वाले एजुकेशनल वीडियोस, जिनसे आप अपना सिलेबस हर एक सब्जेक्ट का पूरा कर सकते हैं। आपके सारे सब्जेक्ट्स के लिए जितने भी टॉपिक्स हैं, जितने भी चैप्टर्स हैं, सबके वीडियोस ऑलरेडी बने हुए हैं। आप उन सारे वीडियोस को हमारे प्लेलिस्ट सेक्शन में ढूंढ सकते हैं। सारे वीडियोस प्लेलिस्ट के फॉर्मेट में लगा दिए गए हैं, होमवर्क आपके लिए कर दिया गया है। आपको बस रेगुलर बेसिस पर हमारे चैनल पर आना है, अपनी पढ़ाई शिद्दत के साथ पूरी करनी है और बढ़िया तरीके से इन वीडियोस को अपने दोस्तों तक शेयर करना है, सो that उनका भी भला हो सके। हिंदी मीडियम के जो बच्चे हैं हमारे, जो कक्षा छह से कक्षा बारहवीं तक की किसी भी क्लास में, किसी भी कक्षा में पढ़ाई कर रहे हैं दोस्त, और वो UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board या फिर दिल्ली बोर्ड, इन पांच स्टेट बोर्ड से जुड़े हुए हैं, पढ़ाई कर रहे हैं, हिंदी मीडियम के छात्र छात्राएं हैं, तो भाई सुन लो अच्छे से, Magnet Brains लाया है आपके लिए Hindi medium channel, that is Magnet Brains Hindi medium YouTube channel, जहां पर जाकर आप अपनी पूरी पढ़ाई, पूरा सिलेबस, पूरा कोर्स हर सब्जेक्ट का पढ़ सकते हैं, खत्म कर सकते हैं, वो भी टाइम पर, वो भी बहुत सॉलिड तरीके से, वो भी 100% हाई क्वालिटी एजुकेशनल वीडियो से, जिसके अंदर आपको ऑडियो वीडियो तो भाई अलग ही लेवल का है, हमारा एक्सप्लेनेशन ही अलग लेवल का है। एक्सप्लेनेशन आपको ऐसा मिलेगा कि यार दोस्त आपको जाने की जरूरत ही नहीं है कहीं और, आप खुद कहोगे कि हाँ यार ये बेस्ट एक्सप्लेनेशन प्लेटफॉर्म है, ठीक है। और जो बच्चे नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं, जो इंग्लिश मीडियम के बच्चे मुझसे पढ़ रहे हैं, जिनको नोट्स चाहिए, जिनको चाहिए कि सर आप जो चीजें आप प्रेजेंट करते हो बोर्ड पर उसके पीडीएफ मिल जाए, उसके नोट्स मिल जाए, तो बेटा अगर आप क्लास सिक्स से class 12 तक इंग्लिश मीडियम के छात्र या छात्राएं हैं और आपको किसी भी, किसी भी CBSE इंग्लिश मीडियम बोर्ड की बात कर रहा हूं, किसी भी सब्जेक्ट के नोट्स चाहिए, तो आप बढ़िया तरीके से अपने लिए e notes and e books download कर सकते हैं मात्र एक काम करके, एंड that is आप विजिट कर सकते हैं हमारी वेबसाइट जो कि है www.magnetbrains.com, और वेबसाइट पे जाके ग्रैब ई नोट्स पे क्लिक कर देना। उसके बाद क्लास, सब्जेक्ट जो भी चूज करना है बता देना उन्हें, आराम से आप अपने लिए पीडीएफ फॉर्मेट में e notes and e books download कर पाओगे। <clears throat> चलिए भाई, आज जीशान सर आपको क्या सिखाएंगे? आज बेटा इस सेशन में हम सीखेंगे self adjusting properties of ITF. एक तरह से आप कह सकते हो ये प्रॉपर्टीज अब शुरू हो गई हैं, inverse trigonometric फंक्शन की प्रॉपर्टीज, या आप सीधा फॉर्मूला मान सकते हो। ये फॉर्मुलेज, ये प्रॉपर्टीज आप बेटा शुरू हो चुकी हैं। तो ये पार्ट नंबर वन है, आठ या नौ पार्ट्स हैं बेटा, बहुत सारी प्रॉपर्टीज है, डिटेल में पढ़ेंगे, अच्छे से समझेंगे कि सर ये प्रॉपर्टीज हमें कैसे यूज करनी है। तो आओ बच्चा चलते हैं, जल्दी से शुरू करते हैं और देखते हैं हमारा सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टीज होती क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं, ठीक है। ये आ गई भैया सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टी की पहली स्लाइड और ये है अपनी सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टी की दूसरी स्लाइड। देखने में आपको सेम लग रही होंगी ये, है ना, देखने में देखो sine sine inverse x, sine inverse sine x को समझे, देखने में आपको बिल्कुल डिट्टो ऐसा लग रहा होगा कि सर ये तो सेम है बिल्कुल यार, ये तो बिल्कुल सेम है सर, क्या इसमें डिफरेंस है? तो मैं आपको डिफरेंस बताता हूं, मैं आपको डिफरेंस बताऊंगा और वो डिफरेंस बहुत बड़ा है बेटा। हल्के में इस डिफरेंस को मत ले लेना, क्योंकि अगर आपने हल्के में इस डिफरेंस को लिया तो आप बहुत प्रॉब्लम में पड़ जाओगे, है ना। मेरी कोई दिक्कत नहीं है भाई, मैं तो आपको एक्सप्लेन करने आया हूं, एक्सप्लेन करूंगा <clears throat> और चला जाऊंगा। But the main thing is कि सर इनमें फर्क क्या है, आप तो हमको ये समझाओ, आप तो हमको ये समझाओ। तो बेटा सबसे पहले इनमें फर्क समझते हैं, ठीक है, सबसे पहले इनमें फर्क समझते हैं। ये एक अलग चीज है बेटा, आप बस पहली वाली प्रॉपर्टी, पहली वाली प्रॉपर्टी पे नजर मारो। ये है बेटा अपने पास sine bracket sine inverse x, a sine x लिख दिया मैंने, साइन इनवर्स एक्स, बेटा इसका आंसर भी एक्स होता है, <clears throat> ठीक है, डन सर, आगे चलते हैं। अब ये वाली प्रॉपर्टी देखो, ठीक है सर, इसकी बात कर लेते हैं। साइन इनवर्स, यहां साइन इनवर्स बाहर है, ब्रैकेट साइन एक्स, साइन अंदर है यहां, बेटा इसका आंसर भी एक्स होता है। अब सुनते जाओ मेरी बात, ध्यान से सुनना, ठीक है सर, हंड्रेड परसेंट सही है। अब यहां पर अपन ब्लैंक स्लाइड है क्या? ब्लैंक स्लाइड नहीं है, चलो कोई बात नहीं। यहां पर अपन इन दोनों में डिफरेंस जानते हैं कि सर इन दोनों में डिफरेंस है क्या, इसमें और इसमें, ठीक है, डन सर। चलो यहां ब्लैंक स्लाइड लगा लेते हैं अपन, कोई बात नहीं, ठीक है, ध्यान से सुनना। <clears throat> जी सर। बेटा पहली बात तो जब sine bracket sine inverse x, ठीक है, is equal to answer x आएगा, ठीक है, यहां लिखते हैं, बस आप डिफरेंस समझ लो, क्योंकि अगर आप डिफरेंस समझ गए तो बस क्या ये फिर मैं समझ जाऊंगा कि आप इस प्रॉपर्टी को समझ गए। इसको सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टी भी कहा जाता है आईटीएफ की, ठीक है। चलो सुनो मेरी बात समझना। देखो दो चीजें होती हैं बेटा, क्या होती हैं सर दो चीजें? बेटा दो चीजें ये होती हैं, गौर से सुनना बेटा, ध्यान से सुनना। दो चीजें ये होती हैं कि एक होता है बेटा अपना डोमेन, ठीक है, डोमेन मतलब इनपुट, क्लियर है? हाँ सर। और एक होता है रेंज यानी कि आउटपुट, है ना। डन सर। थोड़ा सा ध्यान से सुनना, थोड़ा समय लगा सकता हूं मैं, पर ज्यादा समय नहीं लगाऊंगा, डोंट वरी, डोंट वरी। अगर मैं आपसे सिर्फ और सिर्फ साइन एक्स का डोमेन और रेंज पूछूं, साइन एक्स का ओरिजिनल नेचुरल साइन एक्स नहीं, तीन होते हैं बेटा, एक होता साइन एक्स नेचुरल वाला, एक होता साइन एक्स मॉडिफाइड वाला, एक होता साइन इनवर्स एक्स। जो शुरू शुरू में साइन एक्स है, जो इलेवेंथ क्लास में हमने पढ़ा है, वो इन्वर्टेबल नहीं होता ना, वो वन वन नहीं होता। फिर उसमें अपन क्या करते, उसकी जो नेचुरल डोमेन है उसको चेंज करते, तब जाके साइन एक्स इन्वर्टेबल होता, वन वन बन जाता, फिर जाके वो साइन इनवर्स एक्स देता है। मैंने आपको ऐसे ही सिखाया हुआ है। डन सर, बिल्कुल डन। सुनते जाना मेरी बात जी सर। अब यहां पर मैंने बात करनी है, मैं इसमें थोड़ा सा टाइम लगाऊंगा बेटा, यहां इसलिए टाइम लगाऊंगा क्योंकि अगर ये समझ में आ गया तो फिर तो मैं कॉस टेन कॉट इनको समझाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, सारे समझ जाओगे आप। देखो अगर मैं बात करूं साइन एक्स की, साइन एक्स की बात करूं तो ये साइन एक्स है, इनवर्स नहीं है, ये इनवर्स नहीं है, ये साइन एक्स है, ठीक है। अगर साइन एक्स की बात की जाए तो बेटा इसका जो इनपुट जो एक्स होगा वो एक एंगल होगा और उसको हम बोलते हैं माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। डन है सर? हाँ। और इसका जो आउटपुट होगा वो होगा बेटा माइनस वन से वन। करेक्ट है, बिल्कुल करेक्ट है सर। <clears throat> ये बेटा चेंज हुआ, ये मॉडिफाइड वाला है, है ना, मॉडिफाइड वाला, ये अपन को इन्वर्टेबल दे सकता है, ये अच्छा वाला है। फिर आती है बात साइन इनवर्स एक्स की, ठीक है। अब यहां x क्या होगा, यहां x अब एंगल नहीं होगा, ये साइन इनवर्स है, ये inverse trigonometric फंक्शन है, ये इसका इनवर्स है सर, है ना। तो यहां पर क्या होगा, यहां पर साइन इनवर्स एक्स की जो x जो इनपुट है वो ये बन जाएगी माइनस वन से वन, है ना सर, बिल्कुल। और जो आउटपुट है बेटा वो बन जाएगी माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। अब यहां तुम्हें बहुत इंपॉर्टेंट चीज समझनी है, ये तो तुम्हें याद होगा, ये तो तुम्हें याद होना भी चाहिए। अगर तुम्हें ये याद नहीं है तो फिर तुम बहुत बड़ी दुविधा में फंस जाओगे बेटा, बड़ी बुरी टेंशन में फंस जाओगे, कोई टेंशन तुम्हारी दूर नहीं कर पाएगा सिवाय तुम्हारे। तुम अगर अपनी टेंशन को दूर नहीं कर पाए तो कोई तुम्हारी टेंशन को दूर नहीं कर पाएगा, ये बात तय है। चलो अब इसको उठाते हैं अपन, सबसे पहले ये वाली को, है ना, सबसे पहले ये वाला उठाते हैं। चलो देखना बेटा, यहां पर जो इनपुट है वो क्या है, एलएचएस देखो, आरएचएस मत देखो, आरएचएस तो आंसर है, ये तो आउटपुट है, ये तो आउटपुट है, ये तो आंसर है बेटा, दिस इज एन आंसर, ठीक है, ये अपना आंसर है। आंसर मतलब अपन कहेंगे इसको आउटपुट है, ठीक है सर। <clears throat> ध्यान से सुनना जी सर। इनपुट क्या है सर, इनपुट ये है, दिस इज इनपुट।
ये वाला x जो है ये इनपुट है, ठीक है, ओके। अब ये इनपुट सोचो किसके साथ चिपका हुआ है, साइन के साथ चिपका या साइन इनवर्स के साथ चिपका हुआ है, किसके साथ ये अटैच्ड है? सर ये इनपुट जो है ना ये अटैच्ड है साइन इनवर्स के साथ, साइन के साथ अटैच नहीं है, साइन के साथ अटैच नहीं है। तो मुझे समझ में आ गया कि जो इनपुट है वो साइन इनवर्स के हिसाब से चलेगा, इनपुट साइन एक्स के हिसाब से नहीं चलेगा, साइन इनवर्स एक्स के हिसाब से चलेगा। यानी यहां जो एक्स की वैल्यू है, ध्यान सुन सुनना, यहां जो x की वैल्यू है वो साइन एक्स के हिसाब से नहीं, साइन इनवर्स एक्स के हिसाब से चलेगी, क्योंकि ये x sine inverse से चिपका हुआ है। तो हम समझ गए साइन इनवर्स एक्स के हिसाब से इनपुट चलेगा, तो ये आएगा आपका x, आपका x ये होगा। यानी x की वैल्यू क्या होगी सर? x की वैल्यू हमें समझ में आ गई, बिलोंग करेगी, x will belongs to minus one से वन। ये बात आपको ध्यान में रखनी है, ये आपकी बात तुम समझ में आनी चाहिए कि भैया जो साइन, साइन इनवर्स एक्स है, यहां x की वैल्यू क्या होगी, यहां x की वैल्यू मेरे प्यारे बच्चे क्या होगी, माइनस वन से वन। अच्छा सर पक्की बात है, ठीक है सर, आपने इनपुट की वैल्यू तो बता दी कि इनपुट की वैल्यू ये होगी, पर सर आउटपुट भी तो x ही है, इसकी वैल्यू अलग होगी क्या? नहीं होगी, मैं बताता हूं क्यों। अब जो आउटपुट है आंसर, ये किसका आउटपुट है सर? ये आउटपुट है साइन का, साइन इनवर्स का नहीं है, ये आउटपुट है साइन का, sine something, sine something, sine something, समझे क्या? और इसका आउटपुट आया एक्स, तो बेटा साइन समथिंग का आउटपुट ये होता है, तो यही तो आया, जो एक्स है आउटपुट वाला वो ये इससे होगा, तो यही तो लिखा हुआ है दोस्त, समझ गए? अगर तुमने मेरे प्यारे, अगर तुमने इसको डिकोड कर लिया तो खेल खत्म, इसको डिकोड कर लिया तो खेल ओवर, सच्ची में खेल ओवर। तो सर हमें एक चीज समझ में आई कि sine bracket sine inverse x, ये जो अंदर एक्स जिसके साथ है, अंदर इनवर्स के साथ है, तो इनवर्स की चलेगी, इज इक्वल टू एक्स ही आएगा। तो इसका मतलब ये एक्स कहां से होगा सर, ये x कहां से होगा, ये x और ये x कहां से होगा, ये यहां से पता चलेगा। ये x है sine inverse, sine inverse x मतलब इनपुट, साइन इनवर्स का इनपुट, साइन इनवर्स का इनपुट, ये है इनपुट, यानी कि x जो है वो हमारा बिलोंग करेगा माइनस वन से वन, दैट्स इट। क्लियर है? हाँ सर क्लियर है। अब मैंने कर देना है इसको इरेज, <clears throat> डन सर, ठीक है, डन। अब बारी है बेटा इसकी, अब बारी है इसकी, ठीक है, ध्यान से सुनते जाना। जी सर, इनपुट क्या है सर? इनपुट एलएचएस में इनपुट ये है, दिस इज इनपुट। ये इनपुट किसके साथ चिपका हुआ है सर? ये इनपुट बेसिकली साइन के साथ चिपका, साइन इनवर्स के साथ नहीं चिपका हुआ है, this is attached with sine. तो साइन एक्स यानी जो एक्स है वो साइन के अकॉर्डिंग इनपुट होगा, साइन के अकॉर्डिंग, साइन इनवर्स के अकॉर्डिंग नहीं, साइन के अकॉर्डिंग इनपुट तो एक एंगल होता है। तो इसका मतलब साइन एक्स के अकॉर्डिंग जो एक्स होगा, जो इनपुट होगा वो ये होगा। तो समझ में आ गया, जो एक्स ये है और ये दोनों दोनों की वैल्यू आएगी, जो एक्स ये इनपुट है ना वो इसको बिलोंग करेगा। तो मुझे समझ में आ गया x will belong to minus pi by two से पाई बाय टू। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? यस सर। सर एक बात बताओ, ये वाला एक्स भी इसी को बिलोंग करेगा क्या? हाँ बिल्कुल करेगा, चेक करा देता हूं, चलो चेक करते हैं। ये एक्स क्या है sir? This is an output, this is an output, ठीक है। अब ये आउटपुट किसका है? साइन एक्स का है, साइन का है या साइन इनवर्स का है? चलो देख लेते हैं। सर जी ये आउटपुट है साइन इनवर्स का, sine inverse something, sine inverse something, ये समथिंग जो भी है इसका तो काम निपट गया ना। साइन इनवर्स समथिंग का आउटपुट है, तो साइन इनवर्स के लिए जब हम आउटपुट देखेंगे तो साइन इनवर्स का आउटपुट तो ये इसमें से आएगा, ये इनपुट है सर साइन इनवर्स का, तो साइन इनवर्स का जो आउटपुट आता है वो इसमें से आता है। सर यहां आउटपुट एक्स है तो एक्स जो है वो इसको बिलोंग करेगा, यही तो लिखा हुआ है, देखो x belongs to minus pi by two से पाई बाय टू। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? यस सर समझ में आ गई, है ना। तो ऐसा माजरा है बेटा। तो sine inverse sine x is equal to x ही होगा। बस यहां पर जो इस बार इनपुट, ये x जो इनपुट है और x आउटपुट है, ये कहां से होंगे, ये कहां से, ये किसको बिलोंग करेंगे? तो सर ये x जो है ना ये साइन x से बिलोंग, साइन से बिलोंग कर रहा है, साइन से। मैं फिर बोल रहा हूं this is belonging to sine, और अगर ये साइन से, ये साइन से बिलोंग कर रहा है तो साइन एक्स, साइन का इनपुट, साइन का इनपुट क्या होता है सर? जो एक्स है वो बिलोंग करेगा साइन के इनपुट से, और साइन का इनपुट है माइनस पाई बाय टू से, एंगल होता है बेटा साइन का इनपुट। साइन इनवर्स का इनपुट एक नंबर होता, साइन इनवर्स का इनपुट एक नंबर होगा और साइन एक्स का इनपुट एक एंगल होगा। तो ये समझ में अगर तुम्हें आ गई तो तुम इसका बेसिक समझ गए बेटा, तुम इसका बेसिक समझ गए। कोई समस्या? नो समस्या सर। तो ये साइन का था, ठीक है, ये साइन का था। अब बात करते हैं प्रूफ की, अब बात कर लेते हैं प्रूफ की। सर प्रूफ करो आप तो, सर प्रूफ करो आप तो सबसे पहले, ठीक है। Let me just go away with the proof. सबसे पहले इसका प्रूफ देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले एक का प्रूफ देखेंगे, बाकी फिर आप खुद कर लेना, ठीक है, बाकी फिर आप खुद कर लेना, सिंपली हो जाएंगे सारे। एक का प्रूफ देखते हैं। तो भैया ये एक्स की इक्वल कैसे आता है? सिंपल है यार, सिंपल है। देखो सिंपल सी बात बताऊं तुम्हें, ध्यान से सुनना, ठीक है, बहुत दिमाग से सुनना। <clears throat> यहां पर हमें प्रूफ करना है, प्रूफ दिखा रहा हूं मैं, छोटा सा प्रूफ है, इतने में आ जाएगा। Proof that प्रूव दैट, वैसे मैंने सोचा था मैं सारे प्रूफ करा दूंगा पर कोई मतलब नहीं है, टाइम वेस्ट होगा, मैं एक का करा दूंगा, बाकी सारे आप कर लेना बिल्कुल उसी पैटर्न को फॉलो करके। Prove that sine bracket sine inverse x is equal to x, sine inverse x is equal to बेटा x, ये प्रूफ करो, ठीक है। डन सर, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से प्रूव हो जाएगा। देखो सबसे पहला काम क्या होता, जो ब्रैकेट के अंदर बैठा ना बेटा, जो ब्रैकेट के अंदर बैठा हुआ है उसको आप एक काम करो, थीटा के इक्वल मान लो थीटा, ठीक है। Let, let sine inverse x is equal to theta, है ना, मान लिया थीटा, साइन को उधर भेज दो, ठीक है सर। तो एक्स क्या आएगा सर? सर एक्स आएगा साइन थीटा, साइन थीटा नहीं आ रही समझ में? साइन इनवर्स जब ट्रांसपोजिशन करेगा, एलएचएस से आरएचएस में जाएगा साइन इनवर्स, तो वो साइन बन जाएगा, कॉस इनवर्स कॉस बन जाएगा, दूसरी तरफ जाएगा, टेन इनवर्स अगर दूसरी तरफ जाएगा तो टेन बन जाएगा, ठीक है, ध्यान रखना, ठीक है सर। अब ध्यान से सुनना, बस खत्म हो गया बेटा, खत्म हो गया, बहुत ध्यान से सुनो। ये जो थीटा है इसकी वैल्यू तो सर ये है, है ना, तो इसकी जगह अपन ये वाली वैल्यू लिख देंगे, ये पूरी की पूरी। कैसे सर? देखो बताता हूं। इसकी जगह अपन ने लिखा साइन, साइन की जगह साइन लिखा, थीटा की जगह अपन क्या लिखने वाले हैं, ध्यान से सुनना, थीटा की जगह अपन लिखने वाले हैं थीटा की वैल्यू, यानी ये साइन इनवर्स एक्स लिख दे भाई, साइन इनवर्स एक्स ले भाई, हो गया खत्म। X is equal to sine bracket sine inverse x आ गया, x is equal to sine sine inverse x, लो हो गया। पलट के लिख दो इसको, चाहो तो पलट के लिख दो, हो गया काम खत्म। लो therefore sine bracket sine inverse x is equal to x is equal to x, लो भाई, है ना। ये प्रूफ छोटू मोटू से प्रूफ है बेटा, आपको आने चाहिए सारे प्रूफ, बिल्कुल ऐसे ही हो जाएंगे, सारे प्रूफ बिल्कुल ऐसे ही हो जाएंगे। जल्दी से कॉपी कर लो सो that अपन आगे देख सकें। सर जी कंप्लीट हो गया, ठीक है। ऐसी कॉस टेन कॉट सब ऐसे ही कर लेना बेटा, बिल्कुल ऐसे ही हो जाएंगे सारे। क्लियर है? क्लियर है क्या? यस सर, बिल्कुल क्लियर है। <clears throat> डन सर, बिल्कुल डन सर, ठीक है, डन। ध्यान देना बेटा, यहां पर जो पहले लिखे हुए हैं ना, ये सारे जो लिखे हुए हैं, यहां जो x बिलोंग करेगा, यहां जो x बिलोंग करेगा वो साइन इनवर्स का डोमेन होगा। साइन इनवर्स का डोमेन ये होगा, तो इसको बिलोंग करेगा ये, ठीक है। x is greater than equal to one, smaller than one, ये चीज बेटा यही है, कंफ्यूज मत होना, नहीं तो तुम सोचो सर ये क्या लिख दिया, ये क्या लिख दिया बेटा, ये यही है कि जो x है वो अपना माइनस वन से वन को बिलोंग करेगा, यही है, ठीक है, बिल्कुल यही चीज लिखी है सर। यहां जो x है ये भाई कॉस, देखो सिंपल सी बात है यार, सिंपल सी बात है, अगर मैं कॉस लिख दूं बाहर और अंदर लिख दूं कॉस इनवर्स x, तो यार ऑब्वियस सी बात है ये कॉस प्लस का है, ये कॉस माइनस का है, तो कट जाएगा, कटेगा नहीं, बेसिकली इग्नोर मार देंगे अपन, तो आंसर तो x ही बचेगा ना बच्चा, आंसर तो x ही बचेगा ना। लेकिन यहां पर x जो है वो क्या होना चाहिए ये मायने रखता है कि ये x क्या होगा, तो ये x बेटा cos इनवर्स का इनपुट होगा और cos इनवर्स का इनपुट ये है बेटा, मतलब यहां पर भी x बिल्कुल इसी के जैसा होना चाहिए, बिल्कुल माइनस वन से वन के बीच, यानी यहां भी x क्या होगा, माइनस वन से वन के बीच। इतनी बात डन है, बिल्कुल डन है सर, कोई समस्या नो समस्या, ठीक है डन, बिल्कुल डन सर जी। नेक्स्ट नेक्स्ट टेन की बात कर लेते हैं, टेन टेन इनवर्स एक्स, ठीक है sir, tan bracket tan inverse x, x आएगा बेटा, आंसर एक्स आएगा, ये आंसर आएगा। कई बच्चे ऐसे कर देते, देखो टेन से टेन इनवर्स को काट देंगे, गलत हो जाएगा बेटा, काटना वाटना नहीं, गलत हो जाएगा, पक्का गलत हो जाएगा, कट कट नहीं सकते। हाँ हट जाते हैं, टेन और टेन इनवर्स हट जाते हैं, एक दूसरे को हटा देते हैं, लेकिन सिर्फ इसी कंडीशन पे हटाएंगे जब ये x जो है ना ये टेन इनवर्स का इनपुट होगा। टेन इनवर्स का इनपुट क्या होता है बेटा, टेन इनवर्स का इनपुट होता है ऑल रियल नंबर्स। देखो टेन इनवर्स है और इसका इनपुट होगा ऑल रियल नंबर्स, तो जो टेन इनवर्स का इनपुट होगा वो होता है ऑल रियल नंबर्स। तो भैया जो x होगा, जो x है वो किसको बिलोंग करेगा सर जी, जो x है वो बिलोंग करेगा सारे रियल नंबर्स को। और सारे रियल नंबर्स को कैसे लिखते हैं बेटा, इसको ऐसे लिखते हैं माइनस इंफिनिटी से इनफाइनाइट तक, ये इसको ऐसे लिखा जाता है कि सर जो x है वो माइनस इंफिनिटी से बड़ा होगा या इक्वल हो सकता है, और माइनस इंफिनिटी के बाद इंफिनिटी के इक्वल या इंफिनिटी के से छोटा हो सकता है। तो ये वाला पार्ट जो है ना बेटा, ये वाला जो हिस्सा है ना मेरे प्यारे बच्चे, ये हिस्सा इसी को रिप्रेजेंट करता है। तो आप तो सिंपल यहां ऐसे लिख सकते हो कि x बिलोंग करेगा अपना रियल नंबर से, खत्म। इस पूरे को आप ऐसे लिख दो, खत्म बात, ठीक है, डन है सर, बिल्कुल डन है, कोई समस्या नहीं, कोई दिक्कत नहीं, <clears throat> डन। ऐसे ही बच्चों कॉट का हिसाब है, cot cot inverse x, cot inverse और कॉट एक दूसरे को खत्म कर देंगे, x अपना आंसर आएगा, लेकिन ये तब खत्म कर पाएंगे, ये एक दूसरे को तब मिटा पाएंगे जब ये जो x है ना ये अपना कॉट इनवर्स का इनपुट में से हो। कॉट इनवर्स की इनपुट क्या है, कॉट इनवर्स की इनपुट भी रियल नंबर्स है, कॉट इनवर्स की इनपुट भी रियल नंबर्स है, इनपुट मतलब डोमेन। तो हमें समझ में आ गया कि यहां भी सर जो ये चीज दी है ना, ये ये, ये रियल नंबर्स को रिप्रेजेंट कर रही है कि जो x है वो बिलोंग कर रहा है सारे रियल नंबर्स पे, है ना, सारे रियल नंबर्स में से कुछ भी हो सकता है। सेक की बात कर लें, sec sec inverse x, simple है sir. Sec sec inverse x की अगर हम बात करेंगे तो सेक और सेक ये कट जाएंगे, मतलब काटेंगे तो नहीं पर हाँ हट जाएंगे, आंसर अपना एक्स आ जाएगा। पर सर ध्यान दीजिएगा ये जो एक्स है ना, इसको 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 सेक इनवर्स का इनपुट होना जरूरी है। सेक इनवर्स का इनपुट क्या होता है, याद रखो, जो सेक इनवर्स का इनपुट जो डोमेन होता है वो सारे रियल नंबर हो सकते हैं, सारे रियल नंबर हो सकते हैं एक्सेप्ट माइनस वन से वन, एक्सेप्ट माइनस वन से वन, ये याद रखना, ठीक है। ये होता है कॉस सेक सेक, ये ये होता है, ठीक है। डन है सर, ये सर डन है। अब इसको, इसको ये लिखा हुआ है इन्होंने, तो अब कई बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे, सर ये क्या लिख दिया इतना खतरनाक, सर जी ये क्या लिख दिया, तो बताता हूं ये है क्या, सुनते जाना, ठीक है। डन सर। देखो बेटा, इस चीज को मैं नंबर लाइन पे रिप्रेजेंट कर रहा हूं, ठीक है। मैंने नंबर लाइन बनाई, मैं यहां कहां बना दूं यार, यहां नंबर लाइन बना देता हूं, ठीक है। डन सर। यहां अपन ने नंबर लाइन बनाई और अपन ने क्या करा, कोशिश करी कि यार बच्चा यहां पर माइनस वन और वन यहां पुट कर दे, माइनस वन हो गया और वन हो गया, ठीक है। डन सर, सुनते जाना जी। अब देखो होता क्या है, ये जो सेक इनवर्स एक्स होता है, इसका जो इनपुट एक्स है वो कहां कहां तक होता है, नंबर लाइन पे समझना बेटा, ध्यान से समझना। ये हो गया अपना इनफाइनाइट माइनस का और ये हो गया अपना प्लस का इनफाइनाइट, ठीक है। ये माइनस का इनफाइनाइट और ये प्लस का इनफाइनाइट। ये जो होता है ना, ये वन हो सकता है बेटा, इनपुट इसका वन हो सकता है और वन से बड़ा हो सकता है। इसका इनपुट माइनस वन हो सकता है और माइनस वन से छोटा हो सकता है इनफाइनाइट तक। तो इनपुट क्या है, इनपुट तो एक्स है। इनपुट क्या है बेटा, इनपुट तो अपना एक्स है। तो बेसिकली वो ये कह देते हैं कि हमारा जो एक्स है, जो इनपुट है, सेक की बात कर रहा हूं, सेक और कोसेक दोनों के लिए बात कर रहा हूं मैं। जो इनपुट एक्स है ना, जो इनपुट एक्स है, यहां ये कह देते हैं कि ये एक्स यहां से हो सकता है, मतलब x is greater than और इक्वल टू माइनस इंफिनिटी, या फिर x is smaller than और इक्वल टू माइनस वन। या तो x माइनस वन से छोटा होगा या माइनस वन होगा, इतना हो गया। बीच में गैप हो गया तो बीच में अपन लगा देंगे और, या फिर, या फिर अब x यहां से भी हो सकता है, मतलब x वन हो सकता है या वन से बड़ा है ना, x जो है ये इक्वल टू या ग्रेटर देन वन हो सकता है, बट इंफिनिटी से छोटा होगा या इक्वल, इंफिनिटी से इक्वल या छोटा हो सकता है। तो ये हो गया, ये पूरा का पूरा यहां लिखा हुआ है, ठीक है। ध्यान देना बेटा, इंफिनिटी के खैर इक्वल कभी कोई चीज होती नहीं है, बट स्टिल अगर लिखना है तो लिख देना, कोई दिक्कत नहीं है, नहीं तो तुम लोग इसी बात पे इशू बनाओगे सर ये इक्वल क्यों आ गया है ना, तो कोई दिक्कत नहीं है बेटा, उसमें बहुत बेसिक सी चीज है। डन है क्या? बिल्कुल डन है सर, बिल्कुल डन है सर, बिल्कुल डन है। आगे चलते हैं, ठीक है, मूविंग ऑन टू नेक्स्ट। ये अपनी कंप्लीट हो गई। अब चलते हैं, इसी का हम शक्ल है, बिल्कुल इसी के जैसी प्रॉपर्टी है दूसरी, ये रही बेटा। अभी आप देखो साइन बाहर था, साइन इनवर्स अंदर था। अब देखो आप साइन इनवर्स बाहर आ गया, साइन अंदर आ गया, कुछ नहीं है, सारी प्रॉपर्टीज वैसे ही है जैसे पीछे थी, बस थोड़ा सा चेंज आ जाएगा, इनपुट का चेंज आ जाएगा, इनपुट और आउटपुट जो एक्स है उनका थोड़ा सा चेंज आ जाएगा। कैसे चेंज आएगा सर, ये और देख लेते हैं सर, है ना, इस बात को और अच्छे से देख लेते हैं।
चलो क्या आएगा चेंज, देखो सुनना ध्यान से, देखो यहां बताया है तुमको, क्या बताया, यहां पर इनवर्स बाहर आया, इनवर्स बाहर आया, ठीक है। तो यहां जो इनपुट होगा वो इनपुट x किसके साथ किसको ओबे करेगा, साइन को ओबे करेगा, साइन इनवर्स को ओबे नहीं करेगा। इनपुट की बात कर रहा हूं, इनपुट यानी डोमेन। जो x होगा, इनपुट होगा, वो डोमेन, वो किसका डोमेन से आएगा, वो आएगा साइन के डोमेन से। <clears throat> और साइन का डोमेन क्या है सर, साइन का डोमेन है पाई बाई टू से pi by two, minus pi by two से पाई बाई टू। तो देख लो जो x है वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में है, है ना, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। ये चीज समझनी है आपको, मैं फिर बोल रहा हूं बच्चों, ये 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 सारी चीजें आपको यहां मिल जाएंगी, ठीक है। यहां नहीं नहीं इधर नहीं मिलेंगी, ये तो इनवर्स लिखे हुए हैं, ये तो इनवर्स लिखे हुए हैं। तो नॉर्मली क्या होगा कि यहां जो x है ये बिलोंग करेगा किसको बेटा, ये बिलोंग करेगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, ऐसे लिख दो, ठीक है। यहां जो x है, यहां जो x है ये किसको बिलोंग करेगा, कॉस को। कॉस के इनपुट में से होगा ये, और कॉस का इनपुट क्या होता है बेटा, जीरो से पाई। कॉस का इनपुट क्या होता है, जीरो से पाई, तो x belong करेगा अपना जीरो से पाई। इसको मत देखो, ये तो इनवर्स वाली टेबल लिखी हुई है, ठीक है। यहां x जो है वो किसको बिलोंग करेगा, यहां जो x है वो tan को बिलोंग करेगा। किसको बिलोंग करेगा, tan को। tan का इनपुट होगा, tan का इनपुट क्या होता है, tan इनवर्स का नहीं, tan का इनपुट। सर tan का इनपुट होता है बेटा, ध्यान से सुनना, tan का इनपुट होता है अपना बिल्कुल बिल्कुल साइन के जैसा, बिल्कुल साइन के जैसा। कैसा सर, पाई बाई टू से माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच वाले होते हैं, है ना। बस ये डिफरेंस होता है कि ये क्लोज ब्रैकेट में होता है साइन में, ये ओपन ब्रैकेट में होता है, ठीक है। डन सर, कोई दिक्कत? नो सर, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। कॉट की बात करें बेटा तो कॉट क्या होगा, कॉट का x, ये जो x है ना, ये x इनपुट कॉट के हिसाब से, कॉट का जो इनपुट वैल्यूज होती है ना, कॉट की इनपुट वैल्यूज क्या होती है, कॉट इनवर्स की नहीं, कॉट इनवर्स की input value all real numbers होती है, कॉट की इनपुट वैल्यूज ये होती है कॉट की, क्योंकि कॉट एक्स यहां एंगल जाएगा, इन सब में इनपुट एंगल्स हैं, और प्रीवियसली हमने क्या देखा था, उन सब में इनपुट्स वैल्यूज थी, क्योंकि साइन इनवर्स का एक्स था, कॉस इनवर्स एक्स था ब्रैकेट के अंदर, ठीक है सर, डन है। तो यहां क्या होगा, यहां जो एक्स होगा ये बिलोंग करेगा कहां सर, जीरो से पाई के बीच में, जीरो से पाई के बीच में आएगा सर, जीरो और पाई नहीं आ सकता है, बिल्कुल इसी के जैसा होता है। अब सेक की बात कर लेना सर, ये जो एक्स है ये क्या होगा, ये सेक को बिलोंग करेगा, सेक का इनपुट होगा। और सेक का इनपुट क्या होता है बेटा, जो एक्स है सेक का इनपुट बिल्कुल कॉस के जैसा होता है, बिल्कुल कॉस के जैसा, जीरो से पाई, जीरो से pi except minus pi by two, except pi by two, बस एक्सेप्ट पाई बाय टू, है ना। देखो ये लिखा हुआ है, जीरो से पाई हो सकता है पर x is not equal to pi by two, minus pi by two, x pi by two नहीं होगा बस। यहां x की बात करें तो ये क्या होगा बेटा, ये इनपुट होगा कॉसेक के हिसाब से, ये कॉसेक के हिसाब से इनपुट चलेगा। कॉसेक के हिसाब से क्या होता है सर, कॉसेक के हिसाब से जो इनपुट x होता है वो बिलोंग करता है बेटा अपना क्या sir, minus pi by two से pi by two except zero, minus zero, मतलब x zero नहीं हो सकता है, पाई बाय टू से पाई, माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू के बीच में हो सकता है। डन है क्या सर? ठीक है, क्लियर है, बिल्कुल क्लियर है। बहुत ध्यान से, बहुत दिमाग से, बहुत तसल्ली से आपको यहां चीजें सीखनी पड़ेंगी। अभी खत्म नहीं हुआ है, ये दोनों मेजर आइडेंटिटीज थी। अब अब यहां बहुत इंपॉर्टेंट आपको चीजें समझनी पड़ेंगी। ये कुछ स्पेशल आइडेंटिटीज है बच्चों, ये कुछ स्पेशल आइडेंटिटीज है, मैं आपको बताना चाहता हूं। और ये स्पेशल आइडेंटिटीज है, आपको याद तो करनी पड़ेगी। मेरे हिसाब से आप एक एक करके याद कर लेना, एक दिन में आप साइन इनवर्स साइन थीटा को याद कर लेना, बस यही सारी चीजें याद कर लेना। मैं बताता हूं, सुनो, <clears throat> मैं बताता हूं, सुनना ये है क्या। अभी तुम जो मैं बता रहा हूं उस पर ध्यान देना। Sine inverse sine theta, theta लिख लो, एक्स लिख लो, ये थीटा ही देगा अपन को वापस, है ना। This will give us theta only, है ना। थीटा लिख लो या एक्स लिख लो, जो भी है। अब यहां पर ध्यान से सुनना, यहां पर ये एक्स क्या होगा, ये एक्स नहीं, ये थीटा क्या होगा, ये थीटा सर साइन का इनपुट होगा, साइन का इनपुट, साइन का डोमेन। अब तुम याद करो साइन का डोमेन क्या है सर, साइन फंक्शन का जो डोमेन है, जो साइन फंक्शन है, साइन थीटा या साइन एक्स जो भी है, इसका जो डोमेन होता है वो होता है sir minus pi by two से pi by two, minus pi by two से पाई बाय टू। और इसका जो आंसर आता है वो माइनस वन से वन के बीच में आता है, या माइनस वन माइनस वन और वन भी आ जाता है कभी कभी, ठीक है, माइनस वन से वन के तक आंसर आ जाएगा। अब मान के चलो यहां थीटा इससे बिलोंग अगर नहीं कर रहा है तो क्या होगा, मान के चलो थीटा जो है, जो थीटा है, it does not belongs to this, sine के इनपुट यानी साइन के डोमेन से थीटा बिलोंग नहीं कर रहा है। वैसे थीटा क्या होना चाहिए, थीटा होना चाहिए साइन से, साइन के इनपुट वाले सेगमेंट से, इनपुट वाला सेगमेंट ये है, साइन का डोमेन ये है। तो ये मान के चलो इससे अगर ये बिलोंग नहीं किया तो माइनस पाई बाय टू से पाई बाय टू को बिलोंग नहीं किया तो अलग जा रहा है, माइनस पाई बाय टू से कम है, माइनस पाई बाय टू से कम है। फॉर एग्जाम्पल बेटा मान के चलो मैं कह दूं कि ये माइनस पाई है, ये माइनस पाई है, सपोज मैंने ऐसा लिख दिया, देखना ध्यान से सुनना, मैंने लिख दिया sine inverse sine minus pi. अब बताओ क्या करें, अब बताओ क्या करें। अब मैंने आपको कह दिया कि बेटा इसका आंसर, अब कई बच्चे पता है इसका आंसर क्या करेंगे, इसका आंसर कहेंगे साइन इनवर्स साइन ये एक्स है सर, तो यही आंसर लिख दो सर, यही आंसर लिख दो, माइनस पाई लिख दो सर, यही आंसर है, यही आंसर है, और ये हो जाएगा उनका बड़ा गलत। ये क्यों गलत हो जाएगा? Sine inverse sine x is equal to x होता है, पक्का बात है, बिल्कुल होता है, लेकिन ये तब होता है, ये एक्स का आंसर तब बन जाएगा जब ये जो एक्स है ना, ये एक्स साइन थीटा या साइन एक्स या साइन फ़ंक्शन के डोमेन से बिलोंग करे, और साइन फ़ंक्शन का डोमेन क्या है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। अगर साइन फ़ंक्शन, साइन फ़ंक्शन का साइन एक्स या साइन थीटा ये जो आ रहा है ये इन दोनों के बीच में है, मतलब माइनस नाइंटी डिग्री से 90 डिग्री के बीच में है, अगर इन दोनों के बीच में है तो ये डायरेक्ट लिख दिया जाएगा। अगर मान के चलो ये होता 60 डिग्री, ये होता पाई बाय थ्री, ये पाई बाय थ्री होता 60 डिग्री, तो इन दोनों के बीच में आ रहा होता ये, तो अपन सीधा सीधा उतार देते आंसर कि भैया पाई बाय थ्री है हमारा आंसर। ये अगर पाई बाय सिक्स होता तो हम पाई बाय सिक्स उतार देते, पाई बाय फोर होता हम पाई बाय फोर कॉपी कर देते, समझ रहे हो। ये जीरो होता हम जीरो कॉपी कर देते, क्योंकि यहां पर वो चीज आनी चाहिए जो साइन फ़ंक्शन का इनपुट हो। साइन फ़ंक्शन का इनपुट ये होता है, मैं फिर बोल रहा हूं, साइन फ़ंक्शन का इनपुट वाला सेगमेंट ये होता है, इसको प्रिंसिपल वैल्यू ब्रांच बोलते हैं, है ना, प्रिंसिपल ब्रांच, ठीक है। पर सर ये जो माइनस थीटा माइनस पाई है, ये तो माइनस का 180 है, माइनस 180 डिग्री है, और माइनस 180 डिग्री इन दोनों के बीच में, या ये दोनों नहीं आता, माइनस 180 बहुत पीछे आता। अब माइनस 180 डिग्री याद करो, अगर आप अच्छे से ध्यान दो बेटा, तो इन दोनों के बीच में आता है बेटा, माइनस 180 डिग्री इन दोनों के बीच में आता है ये। अगर माइनस, हेडिंग पढ़ो, important properties when the value of theta is not in the designated interval। अगर थीटा या x जो भी है, जो इनपुट की बात कर रहा हूं, वो हमारा डेजिग्नेटेड इंटरवल में नहीं है। डेजिग्नेटेड इंटरवल मतलब फिक्स्ड इंटरवल, फिक्स्ड इंटरवल ये होता है ना, इसमें नहीं है, इसके पीछे है या इसके आगे, तब क्या होगा? तब ये पांच अलग अलग कंडीशंस है अलग अलग थीटास के लिए, तब ये पांच अलग अलग कंडीशंस है अलग अलग थीटास के लिए। समझे क्या? समझे नहीं समझे? यहां पर थीटा अगर मान के चल बेटा, ये जो पोर्शन है ना, ये पोर्शन ये होता है अपना माइनस का 270, माइनस का 270 है ना, माइनस का 270, और ये होगा अपना माइनस का 90। अगर थीटा माइनस का 270 डिग्री और माइनस के 90 डिग्री के बीच में है या बराबर है, मतलब माइनस 180 डिग्री जो मैंने बनाया था ना अभी, साइन इनवर्स Sine pi, sine minus pi. ये जो मैंने बनाया था, अगर आप ध्यान दो तो ये माइनस का 180 डिग्री है, ये माइनस का 180 डिग्री इन दोनों इस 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 वाले इंटरवल में तो नहीं आ रहा, किसमें आ रहा है ये, इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है ये, तो इसमें आ रहा है ना, तो फिर आंसर ये होगा बेटा, अपना अपना आंसर ये होगा minus pi minus minus pi minus theta, minus pi minus theta. ये पाई है बेटा, पूरा पाई है, मैं फिर बोल दे रहा हूं, ये पूरा का पूरा पाई है, ये पूरा का पूरा पाई है, समझ रहे हो ना, समझ रहे हो कि नहीं? यस सर, ये पूरा का पूरा अपना पाई रहेगा, समझ गए क्या? यस सर। तो माइनस पाई माइनस थीटा की जगह ये क्या है, थीटा की जगह ये क्या है, थीटा की जगह माइनस थीटा माइनस पाई है, तो माइनस से माइनस कैंसिल, तो ये जीरो आ जाएगा, आंसर जीरो आया, आंसर जीरो आएगा बेटा, ध्यान से सुन लो, ठीक है, डन है सर, बिल्कुल डन है। तो ये चीजें आपको समझनी है, ये कुछ डेजिग्नेटेड इंटरवल्स दिए हुए हैं कि अगर हमारा थीटा, हमारा एंगल दिया हुआ एंगल अगर डेजिग्नेटेड इंटरवल में नहीं है, ये होता है डेजिग्नेटेड इंटरवल, जिसको हम कहते हैं प्रिंसिपल इंटरवल, प्रिंसिपल ब्रांच कहते हैं बेसिकली। तो अगर प्रिंसिपल ब्रांच में नहीं आ रहा है थीटा, तो हमें याद रखनी पड़ेंगी ये पांच, ये चार कंडीशंस, ये चार कंडीशंस याद करनी पड़ेंगी कि भैया माइनस पाई माइनस थीटा रहेगा, माइनस पाई माइनस थीटा रहेगा कब, जब एंगल हमारा माइनस टू सेवेंटी डिग्री से माइनस नाइनटी के बीच में होगा। बेसिकली अगर आपको याद हो तो अपन ब्रांचेस कुछ ऐसे बनाते हैं, ध्यान से सुनो, अरे बन जा भाई, हम्म ये मैं बना रहा हूं आपके लिए बेटा, आ, आप कह सकते हो एंगल की लाइन बना रहा हूं, लाइन ऑफ एन एंगल, ठीक है, लाइन ऑफ एंगल बना रहा हूं, ठीक है, डन सर, ठीक ठीक है। देखो ये जीरो है, pi by two, pi, three pi by two, two pi, five pi by two, three pi, चलता जाएगा। यहां पे बना लेता हूं, देखो तुम्हें समझाने के लिए लिख रहा हूं बस मैं, ताकि तुम्हें समझ में आ जाए अच्छे से, ठीक है, डन सर। देखो बेटा ये मान के चलो अपना कितने हैं, zero one two three four five zero one two three four five six, okay एक और लिख लेता हूं, ठीक है, डन है, एक और लिख लेता हूं यहां ये, ठीक, डन। चलो देखना बेटा, थोड़ा सा समझना ध्यान से, एक दो तीन चार पांच छह, ये ये जीरो है, ठीक है, ये जीरो है। जीरो के बाद जो आता है वो पाई बाई टू लेंगे अपन, है ना, फिर पाई बाई टू के बाद पाई, फिर थ्री पाई बाई टू, फिर टू पाई, फिर फाइव पाई बाई टू, है ना। ज्यादा बड़ा हो गया क्या, ये हो जाएगा फाइव पाई बाई टू, नीचे लिख देता हूं मैं, ये हो जाएगा two pi, sorry three pi, ठीक है। और ये अपनी इनफाइनाइट चल रहा है, है ना, और ये माइनस इनफाइनाइट आएगा, ठीक है। सेम गोज हियर सर, ये होगा माइनस का पाई बाई टू, ये होगा माइनस का pi, minus three pi by two, minus three pi by two, ये होगा माइनस का टू पाई, ठीक है, ये होगा माइनस का फाइव पाई बाई टू और ये होगा माइनस का थ्री पाई। वैसे मुझे लंबी लाइन बनानी चाहिए थी, चलो कोई नहीं, दिख रहा होगा, ठीक है, डन सर। अभी देखो मेरी बात सुनना बेटा ध्यान से, ठीक है। वैसे हमारा जो यहां इस इस इसके हिसाब से, इस वाले एंगल, इस वाली कंडीशन, इस वाली प्रॉपर्टी के हिसाब से ये थीटा साइन का साइन का साइन का डेजिग्नेटेड इंटरवल के बीच में होना चाहिए। साइन का डेजिग्नेटेड इंटरवल है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, मतलब अगर यहां से लेकर यहां तक थीटा आ रहा है तब आंसर सीधा सीधा आप थीटा लिख दोगे कि भैया यही हमारा आंसर है, यही हमारा आंसर है, ठीक है। साइन से साइन, साइन इनवर्स से साइन इनवर्स को छोड़ देंगे, आंसर क्या आ जाएगा थीटा। ये तब आएगा जब थीटा हमारा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में है। अब मान के चलो इसमें नहीं आ रहा थीटा हमारा, मान के चलो हमारा थीटा 60 नहीं है, माइनस सिक्सटी नहीं है या कुछ भी, ये माइनस नाइनटी से प्लस नाइनटी के बीच में। अगर हमारा थीटा जो आ रहा है, गौर फरमाइएगा बेटा, अगर हमारा theta minus three pi by two से माइनस पाई बाई टू इसके इस, इस वाले बीच में आ रहा है, यहां यहां आ रहा कि माइनस थ्री बाई टू भी आ सकता, माइनस पाई बाई टू भी आ सकता है, मतलब कुल मिला के अगर थीटा यहां बिलोंग कर रहा है तब आंसर क्या होगा, तब होगा minus pi minus theta, minus pi minus theta होगा, ठीक है। तब आंसर होगा बेटा माइनस पाई माइनस थीटा, है ना। ये हो सकता थीटा, ये हो सकता थीटा माइनस पाई दिया हो, मैं फिर बोल देता हूं, ये हो सकता आपको ऐसा दिया हो साइन इनवर्स साइन थीटा की जगह यहां पर मैंने आपको माइनस का पाई दे दिया, ठीक है। अब ये माइनस का पाई साइन की डेजिग्नेटेड इंटरवल के बीच में होना चाहिए था, पर है नहीं, साइन की डेजिग्नेटेड इंटरवल के बीच में होना चाहिए था, पर बबुआ ये है नहीं, ठीक है। तो ये नहीं है तो अपन ने समझ लिया कि हाँ यार ये कहां है, ये तो यहां आ रहा है, इसके बीच में आना चाहिए था, पर ये तो यहां आ रहा, यहां आ रहा तो फिर ये चलेगा माइनस पाई माइनस थीटा। तो मैं समझ गया आंसर क्या आएगा, माइनस पाई माइनस थीटा। ये थीटा है बेटा, ध्यान रखना, ये थीटा है, ठीक है, this is theta, this is not pi. तो ये माइनस थीटा यहां उठा के रख देंगे, माइनस पाई माइनस इस थीटा की जगह अपन ने लिख दिया माइनस का पाई, तो minus pi plus minus plus, तो ये हो जाएगा जीरो। आंसर क्या आ गया, जीरो। समझ गए? यस सर समझ गए। आगे चलते हैं, इसको इरेज करते हैं, डन सर, ठीक है, क्लियर है। इसी के बाद अगर मान के चलो बेटा, अगर मान के चलो बेटा हमारा यहां आ गया जो थीटा है, हमारा थीटा यहां आ गया फॉर एग्जाम्पल बच्चा, अरे दूसरा कलर देख लो भाई, ग्रीन कलर ही चलेगा। अगर हमारा थीटा पाई बाय टू से थ्री पाई बाय टू के बीच में आ गया तो, इसके बीच में अगर हमारा थीटा आ गया तो क्या करेंगे सर? अगर यहां थीटा अटक गया, मतलब थीटा वैसे यहां आना चाहिए इनके बीच में, पर इधर आ गया तो ऐसी कंडीशन होगी, इधर आ गया अगर थीटा तो ऐसी कंडीशन होगी, पाई माइनस थीटा। क्या होगी बेटा यहां? तब आंसर हो जाएगा pi minus theta, pi minus theta. For example आपको एग्जाम्पल दे दे रहा हूं, sine bracket sine inverse, sorry sine inverse bracket sine theta की जगह मैंने पाई दे दिया दोस्त, ये 180 डिग्री हो गया। अब अपन ने नोटिस किया ये जो आ रहा है, ये जो थीटा है, ये जो आ रहा है यार, ये जो है ना माइनस पाई बाय टू और पाई बाय टू इसके बीच में आना चाहिए, पर नहीं आ रहा। अगर यहां आ जाता तो सीधा सीधा थीटा आंसर लिख देते, पर नहीं आ रहा, ये तो थीटा, ये तो पाई आ रहा, ये आ रहा है, ये तो इनके बीच में आ रहा, पाई बाय टू और थ्री पाई बाय टू के बीच में, पाई बाय टू और थ्री पाई बाय टू के बीच में आ रहा है, तो आंसर होगा पाई माइनस थीटा। आंसर क्या होगा बेटा? Pi minus theta. क्या आंसर होगा? Pi minus theta. बेटा ये थीटा है, ध्यान रखिएगा ये थीटा है, तो आंसर क्या आया? पाई माइनस थीटा की जगह pi, theta minus theta zero. Answer क्या आ गया? जीरो। बात क्लियर है? यस सर क्लियर है। बाकी देख लो बेटा, ये डिपेंड करता है आपके इंटरवल्स पे कि जैसा इंटरवल होगा वैसा काम करा जाएगा, ठीक है, क्लियर है? यस सर। तो ये कंप्लीट हो गया साइन का। नेक्स्ट देखते हैं सर, ये कॉस का है, दिस इज अबाउट कॉस। अब कॉस के लिए लाइन बनाते हैं, ठीक है, डन सर। कॉस के लिए लाइन थोड़ी लंबी बनाएंगे सर, ठीक है, ताकि दूर दूर अच्छे से क्लियर दिखे। डन, ठीक है, क्लियर दिखना भी जरूरी है सर, बिल्कुल जरूरी है, कोई समस्या नहीं, क्लियर दिखेगा तभी तो मजा आएगा। जी sir, zero, pi by two, pi, three pi by two, two pi, five pi by two और थ्री पाई, ठीक है, डन सर, ठीक है, ये याद कर लो बेटा, ऐसे ही लिखा जाता है। डन। यहां आते हैं, minus pi by two, minus pi, minus three pi by two, two pi, वो भी माइनस का, minus five pi by two और ये माइनस का थ्री पाई, ये माइनस का इनफाइनाइट चल रहा है, ठीक है, डन सर। वैसे प्रॉपरली देखा जाए, प्रॉपरली अगर देखा जाए तो जो कॉस थीटा, ध्यान से सुनना, जो कॉस थीटा का डोमेन होता वो क्या होता है सर? वो होता है, ध्यान से सुनिएगा, जीरो से पाई। क्या होता है बेटा? जीरो से पाई होता है। और आउटपुट इसका वही माइनस वन से वन के बीच में या माइनस वन और वन भी आ सकता है। ये ये चलता है सर इसका, है ना। अब डेजिग्नेटेड इंटरवल तो अपने पास क्या है, जीरो से पाई है हमारी डेजिग्नेटेड इंटरवल, इसी में से आना चाहिए सर थीटा। लेकिन क्या होता कभी कभी थीटा हमारे डेजिग्नेटेड इंटरवल में नहीं आ पाता। अब डेजिग्नेटेड इंटरवल जो है उसको मार्क कर लेते हैं पर्पल से। डेजिग्नेटेड इंटरवल है जीरो से पाई, ध्यान से सुनना बेटा, ये ये हमारी डेजिग्नेटेड इंटरवल जिसको हमने हंसते हुए स्माइली से दिखा दिया कि भैया यहां अगर आ गया, अगर थीटा या एंगल को यहां से बिलोंग कर गया तो आंसर अपन सीधे सीधे क्या लिख देंगे, थीटा। मान के चलो तो मैं एग्जाम्पल देता हूं, एग्जाम्पल देना जरूरी है सर, तो मैंने एग्जाम्पल दिया cos inverse bracket cos theta की जगह इस बार जो मैं दे रहा हूं ना, इन दोनों के बीच में कोई देता हूं, ठीक है, इन दोनों के बीच में सर दे दो। ध्यान से सुनिए बेटा, ध्यान से सुनिए, इन दोनों के बीच में जैसे मैंने दे दिया सर पाई बाय सिक्स, अब मैंने पाई बाय सिक्स दे दिया, पाई बाय सिक्स मतलब थर्टी, ऑब्वियस सी बात है थर्टी यहां कहीं होगा, है ना, यहां कहीं होगा, तो है तो सर इन दोनों के बीच में ही ना, मतलब या तो जीरो या पाई या फिर इनके बीच में। तो पाई बाय सिक्स जो है ना वो इसको बिलोंग कर गया सर, इसको बिलोंग कर गया, इसको पाई बाय सिक्स इसको बिलोंग कर गया। तो अगर इसको बिलोंग कर गया तो स्माइल, स्माइल मतलब सीधा आंसर पाई बाय सिक्स आ जाएगा, आंसर पाई बाय सिक्स थीटा आ जाएगा। मैंने क्या बोला, अगर कॉस इनवर्स कॉस थीटा है और ये जो थीटा है ये किसको बिलोंग कर रहा है, कॉस की, कॉस की डेजिग्नेटेड प्रिंसिपल ब्रांच को, यानी कि जीरो से पाई के बीच या जीरो और पाई, तो हम सीधा आंसर इसमें थीटा लिख देंगे, खत्म, कोई खुराफात नहीं करनी है। लेकिन कभी-कभी मैंने क्या बोला कि हमारा जो गिवन एंगल है वो हमारी डेजिग्नेटेड डेजिग्नेटेड प्रिंसिपल ब्रांच से बाहर चला जाता है। मान के चलो एग्जाम्पल के तौर पे, ध्यान से सुनना, मान के चलो जीरो से पाई नहीं है सर, अब जो डेजिग्नेटेड ब्रांच थी वो नहीं आई, अब जो थीटा दिया गया है वो माइनस पाई से जीरो इसको बिलोंग कर रहा है सर। अगर थीटा यहां बिलोंग कर रहा है तब क्या होगा सर, तब क्या होगा सर, तब आंसर बनेगा, ध्यान से सुनिए बेटा, कॉस की बात हो रही है, कॉस की बात हो रही है, साइन गया, कॉस की बात हो रही है, तब आंसर बनेगा अपना माइनस थीटा। आंसर क्या आएगा, तब आंसर बनेगा अपना माइनस थीटा। यहां आंसर मिलेगा बेटा अपना माइनस का थीटा, समझ गए, यहां आंसर मिलेगा माइनस का थीटा। एग्जाम्पल बताओ सर आप तो, ठीक है एग्जाम्पल बता देते हैं बेटा, एग्जाम्पल जिंदाबाद, जी सर बिल्कुल जिंदाबाद, ठीक है। एग्जाम्पल देखो बेटा, cos inverse bracket cos theta की जगह अपन इन दोनों के बीच का या इन दोनों में से किसी को भी, ये भी ले सकते हैं, जीरो भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, और इनके बीच का भी ले सकते हैं। सर मैंने आपको दे दिया माइनस का पाई, मैंने आपको दे दिया माइनस का पाई। अब अपन का पहला काम क्या है? पहला काम है पता करो क्या ये जो थीटा है, ये जो थीटा है ये कॉस के डेजिग्नेटेड ब्रांच को बिलोंग कर रहा है, डेजिग्नेटेड ब्रांच को बिलोंग कर रहा है क्या? जल्दी से देख लेते हैं, ध्यान से सुनिएगा। अगर हमने डेजिग्नेटेड ब्रांच, अरे ये गलत कर दिया यार मैंने, जीरो से पाई है ना, पाई से जीरो, ठीक है, greater than zero equal to zero, ठीक है, ये क्या होगा? हाँ ये गलत कर दिया मैंने बेटा, दिस इज रॉन्ग, ये मैंने गलत बना दिया। यहां पर ये इधर बनेगा पाई और टू पाई, पाई और टू पाई के बीच में इसकी बात हो रही है, ये इसकी बात हो रही है, ठीक है, पाई और टू पाई के बीच की बात हो रही है। माइनस पाई और जीरो की बात तो शायद इन्होंने यहां करी है, माइनस पाई और जीरो की बात। अरे सही तो लिखा था यार, ये देख लिया मैंने, सही लिखा था, बिल्कुल सही लिखा था। मैं वही तो कहूं यार, मैं भूल कैसे सकता हूं, ठीक है। तो ये अपन ने लिख दिया कि माइनस पाई से जीरो, माइनस पाई से जीरो, ठीक है, माइनस पाई भी हो सकती है, जीरो भी हो सकती है, ठीक है सर। माइनस पाई लिख दिया अब मैंने। अब मैंने देखा यार ये माइनस पाई जो है वो कॉस की डेजिग्नेटेड वैल्यू में, डेजिग्नेटेड इंटरवल में जो थीटा है, जो एंगल है, वो आ ही नहीं रहा, जीरो और पाई। भाई ये माइनस पाई तो जीरो के पीछे है, माइनस में है, तो ये तो अलग पहुंच गए, इसमें है ही नहीं है, इसमें तो है ही नहीं है, स्माइली तो बनेगी नहीं, मतलब थीटा हमारा आंसर नहीं आएगा। तो मैं समझा, मैंने याद करा कि हाँ यार अगर जीरो से पाई में नहीं है तो जीरो से पाई के अगर उल्टा जाए तो माइनस पाई से जीरो, माइनस पाई से जीरो तो ये हो गया। इसमें तो सर इसका आंसर माइनस थीटा होता है, तो समझ गया कि आंसर होगा बेटा अपना माइनस थीटा, है ना, माइनस, और ये थीटा है बेटा, दिस इज होल थीटा, ये पूरा अपना थीटा है, माइनस का पाई, तो आंसर आ जाएगा माइनस माइनस प्लस पाई, ये आंसर आ जाएगा। समझ गए? यस सर। बेटा ये चीज तुम्हें याद करनी पड़ेगी, नहीं तो बहुत नुकसान हो जाएगा, सीरियसली बहुत नुकसान हो जाएगा, ठीक है। डन है सर, बिल्कुल डन है। पाई से टू पाई, सर इसको देख लो, पाई से टू पाई की बात करेंगे तो क्या होगा बेटा? अगर हमारा थीटा पाई से टू पाई के बीच में आ गया, पाई से टू पाई डेजिग्नेटेड तो ये है पाई से टू पाई, अगर हमारा थीटा, यहां थीटा की बात कर रहा हूं, अगर हमारा थीटा पाई से टू पाई के बीच में आ गया, मान के चलो कॉस इनवर्स कॉस थीटा, ये जो थीटा है ना, ये ये हमारा इसको बिलोंग नहीं कर रहा है सर, ये क्या आएगा? ये जो थीटा आ गया, ये जो थीटा है, मान के चलो थीटा की जगह मैं लिख देता हूं थ्री पाई बाई टू, लो भैया। अब ये क्या है सर? सर ये हमारा इसको बिलोंग नहीं कर रहा जिसको करना चाहिए था, पर ये हमारा किसको बिलोंग कर रहा है? ये हमारा बिलोंग कर रहा है पाई से टू पाई, इसको बिलोंग कर रहा है, जो एक्चुअली ये है बेटा पाई से टू पाई, ठीक है। ये चीज बेटा और ये सेम चीज है, ध्यान रखना है, कंफ्यूज मत होना कि सर ये अलग लिखा, ये यही ऐसे ही लिखा जाता है। ये अगर इसको बिलोंग कर रहा है इस वाले को, तो बेटा आंसर आएगा टू पाई माइनस थीटा। क्या आएगा आंसर? आंसर आएगा टू पाई माइनस थीटा।
आंसर आएगा टू पाई माइनस थीटा, ये ध्यान रखना, ठीक है। अगर हमारा थीटा यहां है तो आंसर आएगा टू पाई माइनस थीटा। तो आंसर क्या आएगा बेटा इसके अकॉर्डिंग, ये थीटा है बेटा, दिस इज होल थीटा, ठीक है। तो अपन कहेंगे सर आंसर आएगा टू पाई माइनस थीटा, और थीटा की जगह थ्री पाई बाई टू लिखेंगे तो two pi minus three pi by two, तो ये आएगा अपना टू टू जा four, pi by two answer, pi by two, ये आंसर आ गया। क्लियर है, डन है, बिल्कुल डन है सर। आगे चले, बिल्कुल चलते हैं, <clears throat> ठीक है, डन है सर, डन। इसको अपन इरेज कर देते हैं, चलते हैं टेन की तरफ। बेटा ये रहा टेन का, बिल्कुल यही कंडीशंस है, याद कर लो, समझ लो, लिख लो अच्छे से, सो that अपन इसको जल्दी से फिनिश कर सके, ठीक है। बस यहां तक की ये सीरीज थी, यहां तक के ये सारे क्वेश्चंस थे, मतलब क्वेश्चंस कह रहा हूं यार, property number one self adjusting property complete हो गई है। आई होप आपने सेल्फ एडजस्टिंग प्रॉपर्टी सारे के सारे नोट्स बना लिए होंगे, नोट्स बना लेना, ठीक है। चलो भाई खत्म करते हैं, याद कर लेना बेटा टेन के भी बहुत इंपॉर्टेंट है, सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टेन और कॉस के हैं बेटा, साइन के तो बहुत कम ही आएंगे, साइन तो इजीली याद भी हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। टेन और कॉस के याद कर लेना, मैं फिर बोल रहा हूं एक एक करके इजीली इजीली याद हो जाएंगे, ठीक है, डन सर। चलो तो भैया मजा आया पढ़ाने में, अगर आपको अच्छा लगा हो सेशन तो लाइक जरूर करना, सब्सक्राइब करना चैनल को अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो। इसी के साथ बताना चाहता हूं जाने से पहले कि Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है 100% free of cost education for all our lovely students of English medium CBSE board K twelve, that is all the students of kindergarten से लेकर class 12 तक के सारे बच्चों को free of cost quality education videos हम प्रोवाइड कराते हैं, हर सब्जेक्ट की, हर चैप्टर की, हर टॉपिक, हर क्वेश्चन, हर एक्सरसाइज की। इसी के साथ सारे के सारे वीडियोस में आपको इन डेप्थ एक्सप्लेनेशन दिया जाता है। इसीलिए हम कहते हैं कि हमारे जो वीडियोस होते हैं, हमारा जो पढ़ाने का तरीका होता है ना, it is 100% high quality educational method, right. इसी के साथ जो हिंदी मीडियम वाले बच्चे हैं वो हमारे Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जाकर अपनी पढ़ाई कर सकते हैं। अगर आप क्लास सिक्स से class 12 तक की किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं बेटा, हिंदी मीडियम वाले के लिए बात कर रहा हूं मैं, UP board, MP board, Bihar board, Rajasthan board और दिल्ली बोर्ड, इन पांच स्टेट बोर्ड से अगर आप बिलोंग करते हो, आप जुड़े हुए हो, हिंदी मीडियम के बच्चे हो, तो आप Magnet Brains Hindi medium YouTube channel पर जल्दी से जाओ और यार चैनल को कर दो सब्सक्राइब और बढ़िया तरीके से अपनी पढ़ाई करो, क्योंकि वहां पर भी सारी फैकल्टी, सारे टीचर, सारी टीम मिलकर आपको प्रोवाइड कराते हैं 100% हाई क्वालिटी एजुकेशनल वीडियोस, जिससे आपका पूरा सिलेबस, हिंदी मीडियम वाले बच्चों का सिलेबस कंप्लीट होता है टाइम पर और बेस्ट तरीके से, है ना। जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों, शुरू में मैंने आपको बताया था ना नोट्स डाउनलोड कैसे करना है, तो देख लो यार, जल्दी से आ जाओ। देखो आपको Grab E-Notes पे क्लिक करना है हमारी वेबसाइट पे जाके, क्लास सिक्स से class 12 cbse English medium board वाले बच्चों को बता रहा हूं कि आप अपने लिए हमारे द्वारा बनाए गए जो नोट्स होते हैं, जो बेस्ट नोट्स होते हैं, वो कैसे आप ई बुक्स और E-Notes यानी पीडीएफ के फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हो। Grab E-Notes पे क्लिक करना, फिर या तो वेबसाइट पे चले जाना www.magnetbrains.com, या फिर हमारी एप्लीकेशन ओपन कर लेना। एप्लीकेशन का इंटरफेस ये है, गूगल प्ले स्टोर पे मिल जाएगी। ऐप कुछ ऐसी दिखेगी और अपना वेबसाइट को जैसा दिखेगा, Grab E-Notes पर क्लिक करोगे तो आपसे क्लास सिक्स से लेकर class 12 तक की किसी भी क्लास को वो सेलेक्ट करने को कहेगा, तो अपनी क्लास चूज कर लेना, सब्जेक्ट चूज कर लेना, जिस भी सब्जेक्ट के आपको डाउनलोड करना है नोट्स। जल्दी से मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then happy learning, take care, bye.